हे गाइस, देखो आज की डेट में R V N L rail Vikas Nigam limited में काफ़ी अच्छा गिरावट देखने को मिला। आखिर तो ऐसा क्या हो गया कि जिसके वजह से काफ़ी तगड़ा गिरावट देखने को मिला है। और जब मान लेते हैं कि भाई जब इतना अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला तो ये क्या है, एक तरीके से हम इसको अपॉर्चुनिटी मान सकते हैं या फिर थ्रेट मान सकते हैं, क्या मान सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो एक चीज़ याद रखिएगा कि देखिए चैनल में मैं आपको बोलूँगा कि ध्यान से देखिएगा कि क्या है क्या नहीं है। किसी भी चीज़ में अगर किसी भी तरीके का मूवमेंट हुआ हो तो भाई ज़रूरी नहीं है कि देखो बहुत ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि स्टॉक भाग रहा भाग रहा खरीदते जाते हैं खरीदते जाते हैं खरीदते जाते हैं, और फिर क्या होता है जब गिरना स्टार्ट होता है तो उनको तगड़ा नुकसान होता है, है कि नहीं है। तो भाई खरीदना बेचना ये लाइफ का एक पार्ट है सर, स्टॉक मार्केट का एक पार्ट है जो कोई भी करता है, लेकिन उसके बारे में प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग। अगर मान लीजिए कि कल के डेट में फिर से अगर ये वापस दस परसेंट गिर जाता है, एग्जाम्पल मैं आपको लेके चलता हूँ, तो कुछ लोग और घबरा जाएंगे, है कि नहीं, कि भाई ये तो और गिर गया, है कि नहीं। लेकिन कुछ लोग और मतलब उनको लगेगा, अच्छा लगेगा कि नहीं भाई चलो अब तो ये सस्ता हो रहा है, दोबारा खरीदने का मौका मिल रहा है। तो ये कौन लोग करते हैं सर, प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग वाले, प्रॉपर जिनके पास जानकारी होता है वो ज़्यादा टेंशन नहीं लेते हैं और आराम आराम से काम करते हैं, भाई गिरने दो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उस हिसाब से। तो पहले तो आपको पता करना है कि भाई क्यों गिरा, ठीक है। मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर आप देखोगे तो सर इतने सालों में इसने 1200 परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया, तो कभी आपने ये सोचा कि भाई 1200 परसेंट का रिटर्न इसने क्यों निकाल के दिया? हाँ, आज अगर मान लेते हैं आठ परसेंट स्टॉक गिरता हुआ नजर आता है तो टेंशन होता है, तो सर इसने ट्वेल्व हंड्रेड परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया, तो हमें तो टेंशन इस बात की आनी चाहिए कि भाई इतना बड़ा रिटर्न निकाल के दे दिया, आखिर कंपनी कर क्या रही है, क्या नोट छाप रही है या सोना बना रही है या कौन से मतलब, मतलब काम कर रही है भाई, नोट छापने की मशीन मिल गई इसको, ये भी तो सोचना चाहिए। नहीं, लेकिन जब स्टॉक भागेगा तो सब लोग केवल तारीफ करेंगे, जब स्टॉक गिरेगा तो सब लोग उसकी बुराई करेंगे। तो एक ह्यूमन का एक नॉर्मल बिहेवियर बोल सकते हैं, ठीक है। अब यही स्टॉक मैं आपको बोल रहा हूँ कि कल के डेट में पचास परसेंट गिर जाए तो लोग सब लोग इसको बेच देंगे, खराब बोलेंगे, लेकिन उसके बाद ये स्टॉक फिर से अगर दो हज़ार परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दे दे तो सभी लोग तारीफ करना स्टार्ट कर देंगे। लोगों को कंपनी से मतलब नहीं है भाई, लोगों को ज़्यादातर लोगों को स्टॉक ऊपर और नीचे जाए इसी से मतलब है। प्रॉफिट दिया तो अच्छा है, ऐसा मत कीजिए, समझिए कंपनी के बारे में ज़्यादा जानकारी मिलेगी आपको, सीखने को भी मौका मिलेगा आपको, ठीक है। तो देखिए बताया जा रहा कि R V N L rail Vikas Nigam limited का जो क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट आया है ना सर, नेट प्रॉफिट बताया जा रहा है कि सिक्स पॉइंट टू परसेंट गिरता हुआ नजर आया है। तो ये एक मेजर रीज़न बताया जा रहा है जिसकी वजह से सर इस कंपनी में गिरावट देखने को मिला है, ऐसा है। आइए एक बार देख लेते हैं, देख लीजिए ये सर क्वार्टरली रिजल्ट आपको बताया जा रहा है दिसंबर दिसंबर ऐसा है सर। तो सर पिछले दिसंबर में अगर आप लोग देखिए आप five thousand twelve hundred, sorry five thousand twelve crore का प्रॉफिट था, और इस बार सॉरी प्रॉफिट नहीं है, ये सेल्स है।
इस बार दिसंबर में क्या हुआ, 4689 करोड़ का ही सर इसने सेल्स किया। तो उम्मीद क्या होती है सर कि पिछले बार जो कंपनी ने सेल्स किया था इस बार उससे थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए भाई, कम से कम 10% ज़्यादा उम्मीद रखा जाता है। मार्केट का भी अपना खुद का एक्सपेक्टेशन होता है, ठीक है। तो उम्मीद रखा जा रहा था सर कि कम से कम थोड़ा पिछले बार से और अच्छा हो जाए इम्प्रूवमेंट, क्योंकि सर यहाँ पे देखिएगा तो 5012 करोड़ है, यहाँ पे देख लीजिए 5720 करोड़ है। तो पिछले बार से सर इसने बेटर किया ना, तो लोगों को और उम्मीद हो जाता नहीं कि अगले बार भी और बेटर करेगा, लेकिन इसने क्या कर दिया सर, मतलब एक्सपेक्टेशन तोड़ दिया। अब हुआ क्या कि सर वो तो गया, लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन इनके पास सर 6% था, वो गिर के इनके पास 5% हो गया। तो और कंपनी को झटका लगा कि भाई सेल्स तो गिरा लेकिन साथ में ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी गिरा। मतलब अगर हम और मतलब मतलब इसका मतलब क्या प्रॉफिट मार्जिन गिरा तो कि अगर कंपनी और जोर शोर से भी काम करती है, दम लगा के मेहनत करती है, इसके बावजूद भी कंपनी को पैसा कम ही मिलेगा क्योंकि मार्जिन गिर गया है ना। आइए इसको मैं आपको यहाँ पर क्लियर करता हूँ कैसे। अभी मान लीजिए कि अगर आपका 8 घंटा का ड्यूटी है सर, कितना 8 घंटा का ड्यूटी है, ठीक है, ड्यूटी सबका होता है ना, सब लोग जॉब वगैरह करते हैं, कहीं ना कहीं काम करते हैं। 8 घंटे का अगर आप लोग सपोज मान लीजिए ड्यूटी करते हैं तो सर आपको कितना मिलता है, बीस हज़ार रुपये। कितना मिलता है, 20,000। अगर मान लेते हैं कि सर आप 12 घंटे का ड्यूटी कर रहे हैं, कितना, 12, 12 घंटे ड्यूटी कर रहे हैं, ठीक है, तो लोग क्या सोचते हैं सर, लोग क्या सोचते हैं कि सर अगर 8 घंटे काम करता हूँ तो 20,000 मिलता है, 12 आवर काम करता हूँ तो 25 या 30,000 मिल जाए। नहीं, लेकिन अगर आपको यहाँ पर मान लीजिए कि मिल जाता है कि आपको एक तरीके से 17,000 रुपीज़ मिलता है, 17,000 12 घंटे काम करने के बाद आपको मिलता है कितना, 17,000, तो कैसा लगेगा आपको? लोग बोलेंगे यार ये तो गलत हो गया, मैं मेहनत ज़्यादा कर रहा हूँ लेकिन पैसे मुझे कम मिल रहे हैं, ज़्यादा मिलना चाहिए ना, या तो उतना ही मिलना चाहिए, लेकिन मेहनत मैं 8 घंटे से 12 घंटा काम करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन भाई पहले मिलते थे 20,000, अब 17,000 मिल रहा है, कम से कम 25,000 मिलना चाहिए था। तो यही हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। कंपनी अगर सेल्स बढ़ा भी दी ना सर, तो इसका मार्जिन जो है ना 5%, मतलब ये सबसे बड़ा मेन प्रॉब्लम है सर। और इसी की वजह से लगभग जो है प्रॉफिट में थोड़ा बहुत लगभग जो है बोल सकते हैं कि मतलब वीकनेस देखने को मिली। जो 382 करोड़ था यहाँ पर सर 359 करोड़, 400 करोड़ तक का मतलब जो है एक तरीके से उम्मीद रहता कि भाई पिछले बार से 20 करोड़ भी, 18 करोड़ भी कंपनी अगर ज़्यादा पैसा कमाती है तो 20 करोड़ का तो टच कर ही देगी। और एक सबसे बड़ी टेंशन वाली बात है सर बजट। बजट सर सबसे टेंशन वाली बात है, जो अभी फरवरी में आपको देखने को मिला ना, 1 फरवरी को। अब बोलेंगे सर बजट में क्या टेंशन है, तो सर टेंशन वाली बात यह है कि सर था क्या, इंटीरियम बजट था, ठीक है। अब जून जुलाई के आजू बाजू आपको देखने को मिलेगा। तो भाई अगर मान लेते हैं उम्मीद रखी जाती है कि बजट में अगर कंपनी बहुत बड़े बड़े अनाउंसमेंट करती है तो ये होता क्या है कि आने वाले 2-4 महीनों में क्या होता है कि ये सारे जितने भी प्रोजेक्ट रहते हैं सर सारे कंपनियों के पास जाना स्टार्ट हो जाता है। लेकिन इंटरिम बजट था तो बहुत सारी कंपनियों का क्या हुआ सर कि वो अभी भी वेटिंग लिस्ट में देखने को मिल रही है, वेटिंग लिस्ट की भाई चलो और लंबा इंतजार करना पड़ेगा।
तो ये भी एक टेंशन वाली बात है, ठीक है। तो मुझे लगता है कि जून जुलाई तक कोई बड़ा खबर देखने को मिल सकता है सर, मतलब कुछ भी बड़ा खबर आपको देखने को मिल सकता है। तो मुझे लगता है कि तब तक क्वार्टर रिजल्ट इंप्रूव होना चाहिए और कंपनी के पास बड़े बड़े ऑर्डर आना चाहिए। देखो कंपनी इतनी बड़ी हो चुकी है तो कंपनी के पास थोड़ा बड़ा ऑर्डर भी रहना चाहिए सर। और इतना भाग चुका स्टॉक तो मैं बोल रहा हूँ कभी भी एक थोड़ा बहुत करेक्शन आपको देखने को मिल सकता है, थोड़ा बहुत कभी भी करेक्शन देखने को मिल सकता है। लेकिन बाकी तो मैं आपको बोलूँगा कि जोर शोर से काम चल ही रहा है भाई, हर जगह जोर शोर से काम चला, रेलवे में काफ़ी बड़े डेवलपमेंट आपको देखने को मिला है। तो सर एक तरीके से उम्मीद लगाई जा रही थी, पहले भी एक एक्सपेक्टेशन था। पिछले बार सर बजट में 2.4 लाख करोड़ देखने को मिला, तो इस बार भी उम्मीद लगाई जा रही थी कि बजट में कुछ अच्छा खासा मतलब जो है कि एलोकेशन देखने को मिलेगा। तो उसमें भी मतलब सर मतलब मैं आपको बोलूँगा कि कुछ खास लगभग जो है रेलवे को बेनिफिट ऐसा नहीं लगा, जैसे कि मिला तो है एलोकेशन, लेकिन लगभग सर मैं आपको बोलूँगा कि रेलवे में एक्सपेक्टेशन और ज़्यादा था, और ज़्यादा था कि भाई और अच्छा खासा एलोकेशन मिल सकता है। तो भाई अगर ज़्यादा से ज़्यादा पैसे मिलते, मान लीजिए 2.5 लाख करोड़ आपको देखने को मिला, तो अगर मान लेते हैं कि और ज़्यादा मिलता तो रेलवे वाले मतलब कंपनियों में तेज़ी ज़्यादा देखने को मिलती, ऐसा है। लेकिन मान लेते हैं कि भाई थोड़ा पिछले बार से मतलब क्या है कि पिछले बार जिस तरीके से परसेंटेज में उछाल आया था सर, उस तरीके से इस बार परसेंटेज में उछाल नहीं आया। और इसी की वजह से लगभग जो है सर कि थोड़ा सा लगा कि नहीं भाई मतलब गवर्नमेंट थोड़ा और ध्यान देती जो ज़्यादा अच्छा रहता। देख लीजिए 2.55 लाख करोड़ बताया जा रहा है, ठीक है। पिछली बार जो बताया जा रहा था सर 2.41 लाख करोड़ था, लेकिन उम्मीद कितना रखा जा रहा था कि सर 3 लाख करोड़ हो जाएगा, 3 लाख करोड़। तो सर ये जो उम्मीद था यहाँ पर नहीं मीट किया, यहाँ पर ये भी एक प्रॉब्लम है। अगर ये, ये जो एक्सपेक्टेशन मैं आपको बोलूँगा 3 लाख करोड़ का था, अगर ये होता तो रेलवे वाले स्टॉक्स में एक अलग ही तेज़ी देखने को मिल जाती, ऐसा था। ज़ोर शोर से फिर ऑर्डर पे ऑर्डर देखने को मिलता है, तो ये कुछ खास मतलब ये नहीं था, उम्मीद बहुत ज़्यादा था सर। तो ये वो चीज़ थी 3 लाख करोड़ इन 2024 2025, ठीक है। तो यहाँ पर 2.55 आपको देखने को मिला, तो ये एक टेंशन वाली बात हो गई। तो इसकी वजह से सर बहुत सारे कंपनी अपने आप को मतलब डिस्करेज टाइप का फील करने लगते हैं कि भाई गवर्नमेंट को थोड़ा और ध्यान देना चाहिए था। एक लगता है कि भाई उम्मीद जो था वो थोड़ा टूटता हुआ नजर आ गया, तो इससे लगता है कि अगले बार जो बजट में फिर से मतलब जो अमाउंट मिलेगा कहीं ऐसा ना हो, हो जाए कि इंक्रीज़ होगा लेकिन इन ए डिक्रीजिंग रेट। ध्यान से सुनिएगा, ये इकोनॉमिक का एक वर्ड है, इंक्रीज होगा increasing but in a decreasing rate. बात समझ में आ रही है सर? बजट में फंड एलोकेशन हो रहा है, बढ़ा के तो दिया जा रहा है, लेकिन वो डिक्रीजिंग रेट में है, इंक्रीज हो रहा है लेकिन इंक्रीजिंग रेट में नहीं है सर। तो ये एक प्रॉब्लम वाली बात हो जाती है। ऑलमोस्ट सारे अगर आप देखते हो तो रेलवे वाले स्टॉक्स में कमज़ोरी ही देखने को मिल रही है सर, ऐसा है क्योंकि सारे रेलवे के जितने भी मतलब कनेक्टेड कंपनी हैं एक तो सर बहुत हाई पे भी देखने को मिल रहे थे, ऐसा है। तो इस वजह से तगड़ा तगड़ा आपको गिरावट देखने को मिल रहा। आठ आठ परसेंट मतलब है सर, आठ परसेंट का गिरावट कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं होती है, ठीक है। फिर भी पाँच दिनों से गिरावट है क्योंकि सारे स्टॉक्स थोड़े हाई पे है सर। और ये I R C T C देखेंगे तो ये लगभग आज मतलब नॉर्मल परफॉर्मेंस दिया है। और ये क्या गिरेगा सर, ये तो लगभग पिछले दो चार सालों से गिरा ही हुआ है बेचारा। 2021 से 1200 का हाई बनाया, आज तक गिरा ही हुआ है, ठीक है। उसके साथ साथ I R F C भी देखते हैं तो ये भी आज पाँच परसेंट गिरा हुआ है। पिछले पाँच दिनों से भी देख लीजिए वीकनेस ही देखने को मिला, आठ परसेंट तक का गिरावट है। तो पहले ठीक जा रहा था लेकिन अब थोड़ा बहुत गिरावट देखने को मिला। तो पहले जितने RVNL अगर आपने देखा होगा तो सर एक एक महीने में उन्होंने एटी परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया, पैसा डबल कर दिया रेलवे वाले। और यही देख लीजिए ना सर, ये वाला I R F C, ये भी कितना बता रहा है, एक महीने में फोर्टी नाइन परसेंट तक का रिटर्न, लेकिन दिया तो उससे ज़्यादा था सर। देख लीजिए सेवेंटी परसेंट तक का रिटर्न अगर हम गिरावट को हटा देते हैं तो इस कदर रिटर्न निकाल के दे रहे थे। तो इस वजह से सर इसमें एक थोड़ा करेक्शन होना बाकी है बस। देख लीजिए वन ट्वेंटी सेवन परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया। ये तो छः महीने का डेटा, यहाँ पर मैं आपको दो तीन महीने का दिखा रहा हूँ सर, देख लीजिए डेढ़ सौ परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दे रहा है वन ट्वेंटी सेवन परसेंट। तो इसी वजह से जितने भी रेलवे वाले स्टॉक भागे थे थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग में जा रहे हैं यहाँ पर।